तो हेलो एंड वेलकम अगें दोस्तों जवान ने कल सांदार 32 दिन कम्पलीट करके सांदार 5th संडे कम्पलीट करके आज 33 दिन में रॉयल एंट्री मार ली है और मैं कल बदाऊँ वाना आपको जबर दस्त कमाई करी है मतलब पहले तो ये की 5th संडे तक आपाना 32 दिन तक किसी भी मूवी का टिक पाना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है जबकि सामने इतने सारे अपोनेंट्स हो इतना सारा कॉंपटीशन चल ला हो ना की एक ना की दो उपर कि कमाई करके ला रही है ना की सिर्फ एक करोड बलकी एक करोड से उपर की कमाई करके ला रही है सिर्फ हिंदी में और पूरी दुनिया से तो यह मूवी जबर दस्त कमाई कर रही है current अपसर ऐसा होता है कि कोई भी मूवी इतने टाइम तक theater house में तभी टिक पाती है जब उसके सामने कोई opponent नहीं आता है कोई भी और movie टक्कर में नहीं होती है like पठान, पठान के time पर इतना कोई भी competition देखने को नहीं मिला था लेकिन जवान के time पर हमें जबरदस्थ competition देखने को मिला है गदर 2 जो पहले से ही चल रही थी वो जबरदस्थ तरीके से आज भी चल रही है वो लगातार कहीं न कहीं काफी सोच खाने की कोशिस करी थी और अभी भी कर रही है उसके बाद फुकरे 3 मैं कहूंगा फुकरे 3 जबरदस्थ collection कर रही है इसने रफतार पकड़ ली है ऐसा ना सुरुवात थोड़ी स्लो थी लेकिन उसके बाद जबरदस्थ collection किया है बाद में मिसन रानी गंज अक्से कुमार की मूवी आई ओपनिंग अच्छी नहीं रही लेकिन उसके बाद जब रिव्यूज बहुत अच्छे मिले है सभी की तरब से, क्रिटिक्स की तरब से तो मूवी को अब ले पकड़ने के लिए बड़ी आसानी हो गई और वो जबरदस्थरीगे से ले पकड़ रही है तो यहाँ पर एक solid competitor एक और जोड़ गया फुकरेतरी के साथ साथ जवान के सामने मिसन रानी गंज मूवी साथ में दोनों मूवी चल रही है किसकी सनी देओल के बेटे की तो वो अलग कही न कहीं सोच खार यहाँ उतना ज़्यादा पॉपलर नहीं है लेकिन कुछ सोच तो ले ही रही है अगर वो सोच ना भी जाते हैं वो सोच जवान के नामी रहते हैं तो आज collection और भी ज़्यादा ह्यूज देखने को मिलती साथ में वैक्सिन वार्प भी कहीं न कहीं collection खा रही है विकी कोशल की दे ग्रेट इंडियन फैमिली वो भी चल रही है है ना साथ में हम ले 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 तो राम पुथिनीनी की जो most famous pen India superstar है जिसका नॉर्थ बैल्ड में भी जबरदस्त बोल बाला है और साथ में तो उसकी पकड़ है ही है skanda movie अभी चल रही है तो साथ में तो बहुत कम growth देखने को मिलनी बहुत कम collection आ रहा है around 8 से 10 लाग ये collection आ रहा है कल संडे का अगर मैं बताओ तो संडे holiday होने के बावजूद आज तो Monday working day है तो आज definitely इसकी growth dip जाएगी ही जाएगी growth slow होईगी ही होईगी वो ही film देखने जाएगी या हो सकता है कुछ एक जो सारू खान के die-hard fan है वो doubling या tripling भी कर रहे होंगे तो no doubt SRK की जवरदस fan falling है और मैं ये कहूँगा ना जवान का जो content है इस बार का मास मसाला तो है ही है उसमें जो storyline है उसका जो purity of content है इस बार जबरदस थै इस बज़े से इतनी सारी competition में होने के बावजूद भी ये movie ठीकी पड़ी है क्योंकि अगर मैं बताओ तो विकी कॉसल की कोई कम fan falling नहीं है जबरदस fan following है फुकरितरी अपने नाम से चलती है ऐसी branding set कर रखी हो उन्होंने जबरदस fan falling है तो अबी बात करेंगे जबरदस fan falling है कल का दिन कैसा है और भी ये movie कितनी कमाई कर सकती है सभी बातों पर चर्चा करेंगे करके लकिन उसे पहली वीडियो के इंट दुक जरू जूड़े रहना है और अगर नय हो तो छैनल ऐस्वास्ट के बाद साहरूप खान देखने को मिलेंगे, उसमें सपोर्टिंग कास्ट इस अमेजिंग, विलन विजेव सेतु पती हिस अमेजिंग, उसके इस स्टोरी लाइन इस सूपर फेंटास्टिक, इस सूपर अमेजिंग, सोशियो पॉलिटिकल एंड करप्षन के पर जबर्द सरीके से बात उठाई गई है साउत के डिरेक्टर हैं तो साउत का तर्का देखने कोई मिलेगा और वही जबर्दस्त भी लगा ओपनिंग मैं कहा रहा हूँ बहुत सॉलिट करी इस मूवी ने पहले दिन 130 करोन की बिगेस्ट ओपनिंग करिए जो की सरकस जैसी मूवी का लाइफ टाइम बॉक्स ओविस कलेक्शन भी नहीं है वाई सब अमेजिंग कलेक्शन अमेजिंग अमेजिंग कलेक्शन उसके बाद जब पहला हपता मूवी ने कंप्लीट किया तो पूरी दुनिया जो कि दंगल का ओवर सीज कलेक्शन बहुत जबर्दस रहा है वर्ल्ड वाइट बॉक्स ओविस कलेक्शन दो हजार करोन के आसपास है जिसने बाहु बली टू के जाइंट रिकॉर्ड को भी बीट डाउन कर दिया लेकिन इंडियन नेट कलेक्शन मार चुकी थी और यहां तक आते आते मुवी ने सिर्फ हिंदी से 515 करोन कम्प्लीट कर लिये थे और केजी एफ 2 के हिंदी लाइफ टाइम बॉक्स ओविस कलेक्शन को भी खदेर डाला था यहां तक थर्ड वीक का मैं बताऊं तो सिर्फ थर्ड वीक में मुवी ने नेट इंडियन कलेक्शन 55 करोन का करा था जिसमें सिर्फ हिंदी से 52 करोन आये था थर्ड वीक एंड होते होते भी जबर्दस्त कमाई करी वहीं अगर मैं बताऊं तो 25 दिन तक मुवी ने पूरी दुनिया से 1082 करोन कम्प्लीट कर लिये थे और यहाँ पर एक जबर्दस्त मोमेंट क्रियेट हो गया था कि यार 1100 करोन ये मुवी साथ 4 दिन में कम्प्लीट कर देगी लेकिन यहाँ पर संडे और गांधी जैनती का बहुत ज़्यादा रोल रहा और इन दोनों में जो जबर्दस्त हिूज पकड़ी इसी के साथ मैं बताओं तो 26 दिन में भी जबर्दस्त कमाए करी 27 दिन में भी जबर्दस्त कमाए करी 28 दिन तक आते आते मुवी ने जबर्दस्त कमाए कर ली थी और यहाँ तक टोटल Net Indian Collection 618 करोन हो चुका था जबकि Net Indian Collection के मामले में कोई भी बॉलिवुड की मुवी 600 करोन कभी टची नहीं कर पाई और इस मुवी ने ना कि सिर्फ 600 करोन टच किये बलकि इसको क्रॉस भी कर लिया था और यहाँ तक आते आते मुवी ने हिंदी में बाहु बली 2 के Lifetime Collection के रिकॉर्ड को खदेड दिया था नई ताजी फिल्म गदर टू जो हिंदी से नंबर वन पर आ चुकी थी पठान को खदेड कर उसको दो ही दिन के अंदर बीट डाउन कर दिया था वहीं 29 दिन तक आते आते मुवी ने हिंदी से कर लिये थे 560 करोन, नेट इंडियन से कर लिये थे बाकी सामने इतना सारा कॉंपटीशन चलना था उसके बावजूद भी जबरतस्त कमाई करी तो सैटरडे का अगर मैं बताओ तो पहले 31 दिन तक ही ये मुवी सिर्फ हिंदी से 563 करोन कमा चुकी थी नेट इंडियन कलेक्शन 621 करोन हो चुका था ग्रोस कलेक्शन वही 737 करोन हो चुका था ओवर सीज से 371 करोन का हीूज हीूज कलेक्शन हो चुका था और पूरी दुनिया से ये मुवी 1208 करोन का अमेजिंग कलेक्शन अपने खाते में रख चुकी थी बात करे कल यानि 5th संडे की यानि 32 दिन कैसी ग्रोथ रही तो कल तो 5th संडे था आख फार दी 5th संडे में आके ऐसी जबरदस्त ग्रोथ रही बलकि साथ में मिसन रानी गन चल ली थी मैं फिर गहरम फुकरे 3 भी चल ली थी ये दो मूबी काफी सोच खाए हैं ये दो मूबी जबरदस तरीके से ट्रेंडिंग में चल रही है हिट चल लही है ओबर और अल ओक्योपेंशी कल की अगर मैं बताऊ तो 20% की ओबर अल ओक्योपेंशी रही है थेटेर हाॉस में मौनिंग में ही 15% की ओख्योपेंशी रही थी अलग से वीडियो बना दी जाएगी इसी के साथ huge गरोत करते हुए total हिंदी से कल end of the day तक 565 करोन हो चुका था और total net Indian collection 624 करोन हो चुका था तीनों language को मिला कर और gross कल end of the day तक रहा था 372 करोन और पूरी दुनिया से ये movie 1113 करोन कमा चुकी थी कल 32 दिन के end तक बात करें आज यानि 33 दिन यानि आज मंडे की आज working day की growth कैसी है तो आज तो working day है तो growth dip जानी ही जानी है और उपर से 33 दिन हो चुके हैं और Sunday तक जो बची कुची audience थी मैं कह रहा हूँ बहुत सी audience कल cover up होच की थी तो आज भी इसमें dip देखने को मिलेगा साथ में जो movie चल रही है मिसर नानी गंज, फुक्रेथरी ये और भी जादा सोच खाएंगी अब इनको ले मिल चुकी है क्योंकि वहाँ से reviews बहुत अच्छे मिल ले है इन movie को क्योंकि उनका भी content दमदार है, मिसर नानी गंज का content मैं कह रहा हूँ ना super fabulous है, जबर दस्त content है लेकिन वही वात है, mass, masala, action ये कहीं ना कहीं हमेशा इन सारे content में dominant कर ही जाता है तो yes, आज end of the day तक कमाई कर रही है movie, उससे पहले occupancy बताओ, overall occupancy तो 8-9% की overall occupancy है पूरे दिन की theater house में हिंदी से आज collection आता दिख रहा है 1.43 करोन और total net indian collection तीनों language को मिला के 1.5 करोन और पूरी दुनिया से 6 करोन की कमाई करते नजर आ रही है तो पहले 33 दिन में आज end of the day तक movie सिर्फ हिंदी से 566 करोन कमाई चुकेगी और पहले 33 दिन movie net indian collection में 626 करोन हो जाएगा और पूरी दुनिया से ये movie 1116 करोन के marvelous आंकडे में entry मार लेगी जबर दस्त collection, huge collection तो वो दिन दूर नहीं जब ये movie 11.100 करोन पूरी दुनिया से complete कर जाएगी मैं मानके चलना हो ये movie अभी देखना जाए तो 19 तारीक को लियो movie आनी है 20 तारीक को गनपत movie आनी है और लियो के लिए नॉर्थ बेल्ट में जो हिंदी फैंस है, नॉर्थ बेल्ट के फैंस है वो PBR, Ionox और Cinepolis में मल्टी प्लेक्स में movie को चलाने की मांग कर रहे है तो who knows अभी 10 दिन है, 10 दिन में कुछ भी हो सकता है अगर मल्टी प्लेक्स में movie आ गई तो जबर 10 कलेक्सन करेगी, जबर 10 कॉंपटीशन देगी ना कि सिर्फ जवान को बलकी गनपत को भी दूसरी बात अगर गनपत तो चलनी ही चलनी है तो definitely जवान महां से eradicate हो ही जानी है बहुत कम कलेक्सन देखने को मिलेगा लेकिन ये movie काफी पुरानी हो जाएगी और अच्छा खासा कलेक्सन तब तक कर ले जाएगी तो 1.500 क्रोण lifetime कलेक्सन ये movie कर सकती है अगर 19 तारिक से पहले अच्छी अच्छी कलेक्सन रही तब वरना 19 तारिक के बाद इसकी growth पूरी पिट जाएगी ये सारी competition में जो ये movie है सब पर जाएगे क्योंकि दोनों movie बहुत जबरदस्ट content लेकर आ रही है तो आप लोगों की क्या रहा है क्या ये movie साड़ी गारसों क्रोड़ कम्प्रीट कर जाएगी जो भी आप कर रहा है नीचे comment बुक्सर जरूब बताएगे जाना बगी मिलते अगली वीडियो में जेह हैं